नमस्कार ताल ठोक के देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ रोहित सर्दान आज एक बार फिर ताल ठोक के कमुंता यूपी की तरफ कुंगे है लेकिन आज कटकरे में यूपी की सरकार नहीं बलकि हारती जन्ता पार्टी है और सवाल ये है क्या उत्तरफदेश चुनाव से ठीक पहले बीजेपी बटवारे वाली सियासत से जीत करास्ता तलाश रही है ये सवाल इसलिए क्योंकि यूपी के मेरट में सरधना से बीजेपी विदाहे संगीत सोम का एक वीडियो सामने है इसमें संगीत सोम ने बीएस्पी नेता इमरान याकूब को पाकिस्तानी करार दिया और खुद को हिंदुस्तानी बता है ये वीडियो बुदवार को हुई उनके एक पब्लिक मीटिंग का है जिसमें संगीत सोम ये कहते दिखाई पड़ रहे हैं कि अगर वो हार गए तो यहाँ पाकिस्तान बन जाएगा तो क्या ये माना जाए कि चुनाव के पहले मजभी सिक्का उछलने की शुरुआत हो गई है क्योंकि संगीत सोम मीटिंग में लोगों से पूछ रहे हैं बताइए क्या आप चाहते हैं कि वो हारें और यहाँ पाकिस्तान बने ये उस पार्टी के नेता का बयान है जिसकी केंदर में सरकार है और पीम नरेंदर मोदी खुद कई बार अपने नेताओं को सोच समझ कर बयान देने की नसीहत दे चुके है तो क्या बीजेपी के नेता प्रधान मंतरी मोदी की भी नहीं सुनते इसके पहले बिहार चुनाव में हिंदुस्तान पाकिस्तान का जुम्ला उचला था तो आखिर क्यों चुनाव से पहले सियासत का राग हिंदुस्तान पाकिस्तान में बदल जाता है और क्या हिंदुस्तान पाकिस्तान करके बीजेपी के नेता असल में हिंदू-मुस्लिम ध्रुवी करन करना चाहते हैं लडाई हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान है एक तरफ पाकिस्तान है उसमें तो मैं क्या करना यह सोचलियो बाप की तो मदेखनुआ अरे उसके बाप की तुड़ाया था इसे तुड़ाया तो तम पर पिचिंता कर लें इसका अधम ने बाप ने जमन दिया था हिसे क्या जमन देंगे तो बता है तो याकूब ने लंपकर इम्रान के जते हो नहां मैंने लोगा हाथ पर सी आकूब के तो मैं तम चिंता ना करिया खाल में भूज बर दूँआ ता चिंता मत करो लंड़े कूवए नहीं होगे तकर केड़े पड़े रहे हम सब लोग और जहर गोलने की पूरी साजिस हैं लोग की और ऐसे लोग किसी भी समय बड़ा जहड़ा करा सकते हैं ताल ठोक्के में आज का पहला सवाल क्या बीजेपी विथायक बटवारे वाली सियासत कर रहे हैं दूसरा सवाल यूपी चुनाब से पहले भारत पाकिस्तान क्यों? दीसरा सवाल सांपरदाइक सियासत से बीजेपी जीतेगी यूपी चौथा सवाल पाकिस्तान की डफ़ी पर चुनावी राग क्यों? और ताल ठोक्के में आज का पांचवा सवाल क्या यूपी चुनाब में हेट स्पीच है बीजेपी का हत्यार? तो आपको बतादे हैं हमारे साथ आज राजीव त्यागी हैं जो कॉंग्रिस पार्टी के प्रवक्ता हैं हमारे साथ गौरव भाटिया हैं जो समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं हमारे साथ प्रेम शुक्ला हैं जो कि भारतिये जरता पार्टी के प्रवक्ता हैं और हमारे साथ आलोक महता हैं यहानो अड़ा सुडी में वरिश्ट पत्रकार हैं आपको बता दें कि इसके पहले हमने संगीत सूम को फोन किया हमने उनसे निवेदन किया कि वो आज के इस कारक उस सीधी बात से भी साफ तोर पे इंकार कर दिया लहाजा प्रेम शुक्ला अब उनको डिफेंड करना है उनको खारिज करना है उनकी बात को पार्टी की बात बताना है या उनकी बात को निजी राय बताना है यह आपके उपर है आप बताईए मुगल बामला ये है कि कुछ लोग भारती जनता पार्टी उसकी विचारधारा उसके नेताओं उनके कारेक्रमों उनके वक्तव्यों उसके बारे में इतना हेट रखते हैं कि उनकी हर बात में हेट स्पीच नजर आती है संगीज सोम को मुझफर नगर दंगे कांड का अभीक्त बताया जाता है दंगाई कहने का आरोब जो है लोग लगाते हैं लेकिन समाजबादी पार्टी की सरकार उस दंगे में आज दिन तक संगीज सोम के खिलाफ चारशीट भी पेश नहीं कर पाती उनसे कहते हैं किनका मीट का कारोबार उन्हें 2005-2006 सारे पेपर सबके समक्ष रख दिये और यह सिद्ध कर दिया कि मेरा उससे कोई लेंदेन नहीं है फिर भी उनको मीट का मैं इसी चैनल पर विवित चैनलों पर आपकी चर्चा के दवरान विवित दलों के प्रवक्ताओं गर्म से जन्म लेता है और सेकुलरबादी व्यक्ति के हांथो जो है उसका शिलानियास होता है जब सेकुलरबाद के अतिरेक में राष्टवात को दबा दिया जाता है तो एक विचारधारा पैदा होती है जो अराजकता की विचारधारा है जो लोगों के खिलाफ नफरत व पांग्तिस्तान जो है वो कुरी तरह से लिल लिया गया है आर्थिक सथा संस्थापित करने का प्रयात्न तो यह चीज यह कोई व्यक्ति नुसरे शब्दों में रखना चाहें तो सब्रों को पुचे जाने लग folds और तब चुप रहना जब आजम खां कारगील में जो जवान मारे गए उनका मजहब पूछ ले जब सवर्ण पर बलातकार हो जाए और अल्पसंग्जिक समुदाय द्वारा हो जाए तो उसमें शडेंत्र नजर आने लगे ऐसी स्थिति जब खड़ी की जाती है कि कहराना में एक को तो नयाय मिलेगा और दूसरे को नयाय नहीं देंगे यह सुनिश्चित कर लिया जाता है जब आप धर्म के आधार पर पुलिस थानों में तहनाती करते हो तब क्या बंटवारे को आमंत्रण नहीं दे रहे हो और अगर इस तरह के बंटवारा बंटवारा है क्या इस कांग्रेस वो सेकुलर हो गई जो बंटवारे में मूग दर्शक बनकर खड़े रहे हैं कमिनिस्ट वो सेकुलर हो गए और हिंदूस्तान की बात कर देना हिंदू सांपरदायक्ता का प्रतीक बना दिया गया हम देश को परोईद जी कहां ले जा रहे है शुकला जी शुकला का यह लड़ाई हिंदूस्तान और पाकिस्तान की है यह ध्यान रखना एक तब क्या करना है सोच लो कैसे करना किया करना कास की मैयद देख लोंगा अरे उसके बाप को डुबए था इसको भी डुबोंगा तुम काय की चिन्ता करती है ना सर सुन लीजे मैंने तो कहा था चिंता मत करो याकूब की खाल में भूसा बर दूगा कहा था ना इस लड़के का भी यहीं इंतिजाम हो जाएगा तुम चिंता मत करो अब सर इसमें कौन सा विकास हो रहा है बताइए ना इसमें कैसे आप इंदुस्तान के विकास की नई तस्वीर पेशका न metry जो प्रधान और प्रदान मंत्री के टुकड़े कर देने की भाषा हो गई करुणा की भाषा हो गई जायज नहीं ठहरा रहा हूं बिल्कुल जायज नहीं ठहरा रहा हूं इतना कह रहा हूं भूसा भरना एक कहावत है जो उत्तर प्रदेश की हिंदी की भाषा में सतत प्रयोग होता है भूसा भरना की हिंसक तोर पर उसकी खाल होता है कर भूसा भरेंगे ऐसा उसका संकेत लेना मुझे लगता भाषा का भी अपमान है गौरब बाटिया बोलिए देखे आज पूरी बात सुनने के बाद भाषा प्रवक्ता की मैं इतना ही कहूंगा कि बहुत दुख होता है कि हमारे देश में ऐसे नेता भी है जो इस तरह का विक्तव दे रहे हैं और वो नहीं समझ पारे कि भारतिय प्रजातंत्र की खूबसूरती ये है कि यहां कई विचारधारा एक साथ अपनी बात रख सकती है और जनता ते करती है किस विचारधारा के साथ उन्हें चलना है एक भारतियों को पाकिस्तानी बता देना या जो आपका विरोध करे उसे कह देना कि ये पाकिस्तान की जीत होगी मैं समझता हूँ प्रजातंत्र के लिए अच्छा नहीं है संगीत सोम का बयान तब आया है जब नरेंदर मोदी जी ने कई बार अपील करी कि इस तरह के संपरदाई बाटने वाले बयान ना दिये जाए नफरत और जहर ना घोला जाए लेकिन आज पश्ट हो गया है कि नरेंदर मोदी जी की भी बात भाजपा के जो रीजनल उत्तर परदेश के नेता है ये नहीं सुनना चाते और ऐसा इसलिए है रोहिज जी क्योंकि विकास की बात करने वाली भाजपा ने उत्तर परदेश में 73 सांसद होने के बाद जूद विकास नहीं किया इसलिए वो सांपरदाइक बात करके परदेश को बातने का काम कर रही है और भाजपा की केंदर सरकार ने इनको Z-plus सेक्योरिटी दी जबकि ये खुद चार्शीटिड है मुजफ़न अगर दंगो में अभी प्रेम शुकला जी कह रहे थे कि कोई चार्शीट नहीं फाइल आरोप पत्र क्रिपे आप रस्तुत करना है उमीद ये करूँगा तो मैं आपसे सिर्फ आकर आपको लेकिन आपको शर्म नहीं आई और आप आके यहां पर बता रहे हैं कि क्यो संगीत सों के ना है क्योंकि इम्राइम सिंग के हरकतों को क्या भाजपा ने उपाध्यक्ष नहीं बनाया अखिलेस यादों की हरकतों पर शिवपाल यादों की गुंडा करते पर जानता है मुझफवा नगर में दंगे अगर हुए तो भाजपा के नेताओं ने कराए और 2017 के चुनाव में आप पिर आजम घां की भूमे का और इसलिए आप संप्रदाइगा को क्लींचिट सुनीर अपको मारत माता को टायन बताने वाला आजम घां को क्लींचिट ये अपने आप में दर्शाता है कि आज जो आज विशे है उस पर चर्चा करिए आज कमिल लाडू में क्या है कैरला में क्या है इसकी चर्चा नहीं है अगर संगीत सुने मुजफर नगर में दंगे कराए थे तो आपकी सरकार में कैसे खुले हाम गूम के भाशन दे रहे हैं इस तरीके के फिर से क्यों नहीं अंदर डालते हैं आप लोग उनको मैं आपको बता रहा हूँ रोए जी सबसे पहले मैंने बताया असंगीत सोम के खिलाफ कारवाई हुई और उनके खिलाफ चार शीट हो रखी है वो ट्राइल फेस कर रहे हैं लेकिन उनको जेड़ प्लस सुरक्षा कौन प्रो करता है वो समाज के लिए एक खत्रा है और उनको खुझ सुरक्षा दी जाती है तो बार सड़क पे क्यों हैं आपकी सरकार रहते हुए आप उनको अंदर क्यों नहीं डाल सकते सर आप उनको और नहीं डाल सकते सर आप वकील हैं मैं समझाँगा क्या आपको जब सामने वाला वकील फेल हो जाई ये थाबित करने में कि इस आदमी को पकड़ के क्यों रखना है तब कोट बेल देती है सर अरेश्ट होती है और संगीत सों को अरेश्ट किया गया मुझफवर नगर के लिए भी किया गया एक समय बीच जाने के बाद नयाले जो है कहता है बेल इस दे रूल बेल इस दे रूल और जेल इस दी एक्सेप्शन बेल मिल जाने का मतलब ये नहीं है कि उनका ट्राइल खत रहा हूं और एक आरोपी को जिसके खिलाब चार्शीट फाइल्ड है उसको सम्मान दिया जाता है उसको जेट प्लस सुरक्षा दी जाती है सुरेश राना जैसे व्यक्ति को उपाध्यक्त बनाया जाता है कैसे यह लोग इम्रान लसूत की बात करते हैं सुरेश राना को किस